दोस्तों, आज हम tafseer e Quran की सीरीज़ में Surah Al Baqarah की आयत नंबर 49 और 50 की tafsir को देखेंगे, जिसमें अल्लाह ताला कहता है वह इस और जब नज्जैनकुम, इसका माद्दा है नून जीम वाव, जिससे निजात का लफ्ज़ बना है। तो नज्जई माने निजात दी, इसके बाद नून के ऊपर खड़ा अलिफ है यानी कि ना, जिसके माने होते हैं हमने, निजात दी हमने। इसके बाद है कुम, जिसके माने होते हैं तुम सबको। तो वह इस नज्जैनकुम, और जब निजात दी हमने तुम्हें, किससे निजात दी? मिन आले फ़िरौना, फ़िरौन की आल से, यानी औलाद फ़िरौन से। फ़िरौन किसी शख्स का नाम नहीं था, बल्कि मिस्र की बादशाहत की जो कुर्सी थी उसका नाम था। बादशाहत की कुर्सी पे जो भी बैठता था उसको फ़िरौन कहा जाता था। जैसे आज वज़ीर आज़म या सदर की कुर्सियाँ हैं, तो इसी तरीके से मिस्र के बादशाह को फ़िरौन कहते थे। तो आले फ़िरौन यानी उस कुर्सी पर जो बैठते थे वो उस कुर्सी को अपनी आल के अंदर ले आते, अपने ख़ानदान के अंदर ले आते। इस तरह बादशाहत और इक़्तिदार के लायक एक ख़ास खून को ठहरा दिया जाता। अब चूंकि ये लोग किसी भी हुनर से आशना नहीं होते थे, यानी कि ख़ुद से एक रुपया कमाने के काबिल नहीं होते थे, तो साइकोलॉजिकली जब से ये पैदा होते तो ख़ुद को ये इक़्तिदार वाले या बादशाह या मसनद वाले समझते और आवाम को काम वाला समझते, क्योंकि इनके लिए आवाम इंसान नहीं होते बल्कि जानवरों की तरह के ग़ुलाम होते हैं। और यही आज भी हो रहा है। आज भी इक़्तिदार चंद ख़ानदानों में मुकीद होकर रह गया। इस वजह से अल्लाह की तौहीद और वहदानियत जो हर इंसान के लिए एक कानून का तकाजा करती है, यानी कि फ़ातिमा बिनते मोहम्मद भी चोरी करेगी तो हाथ कटेंगे, क्योंकि खुदा की वहदानियत एक कानून की शक्ल में रियासत मदीना में नाफिज थी। मगर आज के इस्लाम में आपको कहीं खुदा की वहदानियत यानी किसी मुल्क में कानून की हैसियत एक नज़र नहीं आएगी, वननेस नज़र नहीं आएगी कानून में। तो ऐसी आल यानी औलाद जो कानून से ऊपर हो, इस आल से जान छुड़ाने का आप सोच सकते हैं किस हद तक नामुमकिन सा काम था ये। इसी चीज़ को अल्लाह बयान करता है कि हमने तुम्हें निजात दी एक इक़्तिदार पर काबिज़ ख़ानदान से, जिनके लिए तुम इंसान का दर्जा ही नहीं रखते थे। और इस हालत का नक्शा अल्लाह ताला इस लफ्ज़ से खींचता है कि यसोमूनकुम, इस लफ्ज़ का माद्दा है सीन वाव मीम। ये लफ्ज़ मुरक्कब है, यानी जाके तलाश और जुस्तजू करना। इंग्लिश में एक लफ्ज़ होता है फैच, वो भी मुरक्कब होता है, यानी कि जाना और जाकर लेकर आना। तो इसी तरीके से सौम का लफ्ज़ है, यानी जाना, और जाना भी किसी चीज़ की तलाश में, किसी जस्तजू में। इसलिए ये लफ्ज़ तलाश और जुस्तजू के लिए भी बोला जाता है, तलाश और जुस्तजू के महासिल के लिए भी बोला जाता है, अलामत और निशानी के लिए भी इस्तेमाल होता है। तो यहाँ अल्लाह कहता है, और इस इक़्तिदार पे काबिज़ टोले का हाल ये था कि यसोमूनकुम, वो जाते थे और ढूंढ ढूंढ कर लाते थे।
आखिर में कुम है यानी तुम्हारे लिए, तो तुम्हारे लिए ये ढूंढ ढूंढ के लाते थे क्या चीज़? सौ अल अजाब, तरह तरह की तकालीफ, तरह तरह की सजाएं, तरह तरह की मुश्किलात, तरह तरह के अजाब, तरह तरह के टैक्सेस, और ला के तुम पर थोप देते थे। और इस जुल्म के मैकेनिज्म को, इस सिस्टम को चलाने के लिए वो क्या करते थे? युज़ब्बिहूना, इसका माद्दा है जे बे हे, ज़ुबह करना। तो ये आले फ़िरौन ज़ुबह करते थे किसको? अबनाकुम, इसका माद्दा है बे नून ये बनी। इसको मैं पिछली वीडियो में डिटेल में एक्सप्लेन कर चुका हूँ, लेकिन मुख्तसरन बनी के माने बेटे के भी होते हैं, तो इसलिए आम तर्जुमा किया जाता है कि तुम्हारे बेटों को कत्ल कर देते थे, यानी कि तुम्हारे यहाँ के सारे बेटों को जान से मार देते थे। ये भी एक इंटरप्रिटेशन हो सकती है, मगर बिना इमारत को भी कहते हैं जो तामीर हो रही हो। अगर कौम की बात करें तो कौम के वो बेटे जो कौम की तामीर करते हैं, जिनमें जौहर मर्दानगी होती है, तो आले फ़िरौन हर उस इंसान को मार देते थे जिसमें जौहर मर्दानगी हो। हर वो इंसान जो इनके जुल्म के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाता, इनकलाब की बात करता, लोगों में इस ग़ुलामी से आज़ादी का शऊर पैदा करता, इसके लिए कोशिशें करता, तो फ़िरौन कौम के ऐसे बेटों के लिए, कौम के ऐसे इब्नाओं से निमटने के लिए पूरा सिस्टम लगा देते और ऐसे मर्द मोमिनों को इबरत की निशानी बना देते ताकि दूसरा कोई ऐसी जुर्रत करने की कोशिश ना करे। तो जब कौम के हर उस मर्द को मार दोगे जो आवाज़ उठाने की ताकत रखता हो, जो जौहर मर्दानगी रखता हो, तो फिर क्या चीज़ बचेगी कौम के अंदर? वो है निस्वानियत। और इसी को अल्लाह ताला कहता है वह यस्तायूना, और वो ज़िंदा रखते थे। इसका मादा है हे ये ये, जिससे हयात बनाए, तो वो हयात देते थे यानी ज़िंदा रखते थे। किस चीज़ को? निसाअकुम, इसका मादा है नून सीन वाव। इसके आम माने औरत के ही होते हैं। कुरान में भी ये लफ्ज़ औरतों और बीवियों के लिए इस्तेमाल हुआ है, लेकिन इस लफ्ज़ के माने ये भी होते हैं वो जो जौहर मर्दानगी से आरी हो, जिसके अंदर जौहर मर्दानगी ना हो, उसके लिए भी ये लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। और अगर आप थोड़ा सा क्रिटिकली एनालाइज करें तो अगर फ़िरौन वाकई में सारे मर्दों को, सारे बेटों को मार देते थे, तो फिर हुकूमत किस पर करते थे? वहाँ नस्ल चलती कैसे थी? तो नज़र आपको यही आएगा कि आले फ़िरौन कौम के उन बेटों को मार दिया करते थे जो किसी कौम को तामीर करने की सलाहियत रखते थे, जुल्म के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाने और शऊर बेदार करने की कोशिश करते थे, इनको मार दिया जाता था। और इस तरीके से कौम के मर्दों में मर्दानगी ख़त्म हो जाती और फिर क्या चीज़ रह जाती? वो है निस्वानियत, यानी कि जुल्म देखते रहो, चुप रहो, इस खौफ से कि कहीं मार ना दिए जाओ। और यही चीज़ आज भी आपको हर जगह नज़र आएगी। जो लोग इक़्तिदार के ऐवानों में जो जुल्म का निज़ाम कायम रखे हुए हैं, वो आपको ज़िंदा उस वक्त तक रखते हैं जब तक आप इनके निज़ाम के ख़िलाफ़ आवाज़ ना उठाएं। आपने यहाँ आवाज़ उठाई, यहाँ आपका काम तमाम कर दिया जाता है। आगे अल्लाह कहता है वफ़ी ज़ालिकुम, और इसमें तुम्हारे लिए बलाउन, आजमाइश थी। इस लफ्ज़ का मादा है बेलाम वाव। इसके माने होते हैं किसी चीज़ की असली हालत ज़ाहिर कर देना, चाहे वो असली हालत अच्छी हो या बुरी। तो आजमाइश से मुराद होती है इंसान के अंदर की सलाहियतें बाहर ले आना। तो जो लोग आजमाइश में सुरखरू होते हैं तो वो वही होते हैं जिनके अंदर मुस्बत सलाहियतें थीं और वो मुस्बत सलाहियतें उनकी बाहर आई जिसकी बिना पे वो कामयाब हुए। और जो लोग मुश्किल वक्त में मनफी सोचों में घिर जाते हैं वो आजमाइश में नाकाम हो जाते हैं। तो वफ़ी ज़ालिकुम, और इसमें तुम्हारे लिए बलाउन आजमाइश थी, मिन रब्बिकुम, तुम्हारे रब की तरफ से, अजीमुन, बहुत बड़ी। व इस, और जब फ़रकना, इसका मादा है फे रे काफ, फ़र्क, जिसके माने होते हैं दो चीज़ों को अलग कर देना, दो चीज़ों में फ़र्क लाना। अरबी में बालों की मांग के लिए भी ये लफ्ज़ इस्तेमाल होता है, क्योंकि बाल जब मांग निकाली जाती हैं तो दो हिस्सों में बढ़ जाते हैं। अल्लाह ने कुरान को फुरकान कहा है, यानी ये हक और बातिल का फ़र्क बयान करती है, हक और बातिल को अलग कर देती है। अल्लाह ने फ़िरके बनाने से मना किया है, मतलब अल्लाह की रस्सी को मजबूती से पकड़ो और उम्मत को मुख्तलिफ नज़रियात और अकायद की बुनियाद में फ़र्क पैदा ना करो, फ़िरके मत पैदा करो, तफरीक ना लेकर आओ, बांटो नहीं। तो फ़र्क ना, आखिर में ना है जिसके माने होते हैं हमने, फ़र्क ना, हमने फ़र्क डाल दिया, हमने दो हिस्सों में बांट दिया। तो दो हिस्सों में बांट दिया हमने क्या चीज़? अल-बहरा, बहर समंदर को भी कहते हैं और दरिया को भी। तो समंदर या दरिया को, बहर को हमने दो हिस्सों में बांट दिया ताकि बीच में से रास्ता निकल आए। फ़अनजैनाकुम, बस निजात दी हमने तुम्हें, तो तुम्हें तो हमने निजात दे दी। और दूसरी तरफ क्या हुआ? वअग़रक़ना, गर्क कर दिया हमने, किसको? आला फिरौना, फिरौन की आल को। व अंतुम, और तुम, तंजुरूना, तुम देख रहे थे। तो हमने दो हिस्सों में बांट दिया पानी को और बीच में से रास्ता निकाल दिया जिससे तुम बच गए, और आले फिरौन को हमने उसमें गर्क कर दिया और ये मंजर तुम देख रहे थे। तो दोस्तों इस तरीके से Surah Al Baqarah की 50 आयात की tafsir हम मुकम्मल कर चुके हैं। अगली एपिसोड में इंशाअल्लाह हम इक्यावनवीं आयत से हम tafsir का आगाज़ करेंगे। शुक्रिया।